राधे राधे मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। ये देखिए, आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। तो ये हमने बनाई है घिया से। जो लोग घिया खाना पसंद नहीं करते हैं उनके लिए रेसिपी बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये ऐसी रेसिपी है, आप इसको जिसको नहीं भी पसंद है वो भी इसको खाएगा चटकारे ले लेकर। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आज तक आपने घिया के कोफ्ते, घिया की सब्ज़ी बहुत खाई होंगी, लेकिन मैं आपके लिए एक हेल्दी सा स्नैक्स लाई हूँ। आप इसको कभी भी बना खा सकते हैं। ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी भी है और टेस्टी भी बनकर तैयार होती है। तो जो लोग इसे नहीं खाना पसंद करते हैं घिया को, उन्हें इस तरह से बनाकर खिलाएं, क्योंकि सीजनेबल फ्रूट और वेजिटेबल्स कुछ भी हो उन्हें ज़रूर खाना चाहिए, अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। ये देखिए, ये है हमारे सिंपल से मसाले, नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया और थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर, और ये हमने ले लिया अजवाइन, इसको क्रश करके डाल देंगे। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे बेसन। मैंने एक कप बेसन लिया है, पहले हम इतना ही बेसन ऐड करेंगे इसमें, बाद में फिर ऐड करेंगे इसमें अगर कम लगेगा तो, क्योंकि थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है ना नमक वगैरह डलने के बाद, पानी छोड़ता है अपना घिया, तो अगर हमें लगेगा तो हम थोड़ा बेसन बाद में ऐड कर लेंगे। अभी हमने एक कप ही लिया है। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ प्याज, हरा धनिया ये भी ऐड कर देंगे। अगर आप लहसुन अदरक खाते हैं तो आप उसे भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इनको बारीक कद्दूकस कर लिया है, आप चाहें तो इनका पेस्ट भी डाल सकते हैं। बस अब इसका हम एक डो बना लेंगे सॉफ्ट सा। अभी मुझे थोड़ा पतला लग रहा है क्योंकि नमक छोड़ दिया है ना, तो इसलिए नमक ने पानी छोड़ दिया है मिक्स होके घिया के साथ, तो इसलिए इसमें हम थोड़ा सा बेसन और ऐड कर देंगे। तो आप भी हिसाब देख लें, इसको हम ज़्यादा हार्ड भी नहीं बनाएंगे वरना हमारी जो रेसिपी है वो फिर हार्ड बनेगी। तो ऐसे करके हम इसको बना लेंगे, इसका सॉफ्ट सा डो बनाएंगे, ना ज़्यादा हार्ड ना सॉफ्ट, लगभग ऐसा ही बनाएंगे जैसा हम कोफ्ते के लिए बनाते हैं। बिल्कुल ढीला भी नहीं रखना है और बिल्कुल टाइट भी नहीं रखना है, वरना फिर हमारी रेसिपी हार्ड बनेगी तो अच्छी नहीं लगेगी। तो चलिए अब इसको हम रख देते हैं साइड में और हम ले लेंगे एक प्लेट, ऐसी कोई भी आपके पास प्लेट हो, कंटेनर हो। इसमें मैंने घी लगा दिया, आप चाहें तो ऑयल भी लगा सकते हैं। उसे ग्रीस करने के बाद इसमें हम ये जो हमने बनाई है अपनी स्टफिंग घिया की, इसको हम इसमें डाल देंगे और इसको फैला लेंगे। आपको जितना भी मोटा पतला रखनी हो स्लाइस, उस हिसाब से आप इसको फैला सकते हैं। ये खाने में फ्रेंड्स बहुत अच्छी लगती है, इसको आप ज़रूर से अपनी डाइट में शामिल करें। आप इसको बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं और अपने ऑफिस में भी ले जा सकते हैं। और जो हेल्थ कॉन्शियस है उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है। इसको आप बनाए खाएं, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी खा लें इसको। ना इसमें ज़्यादा ऑयल लगता है, बस एक चम्मच ऑयल लगता है, वो भी अगर आप चाहें, वरना तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। ये देखिए, मैंने एक कढ़ाई ले ली, उसमें मैंने एक रख दिया है लोहे का छल्ला और उसके ऊपर हम इसको अपनी प्लेट को रख देंगे और इसको ढककर हम बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे मीडियम आंच पर, ताकि ये अच्छे से पक जाए। एक बार हम इसको बीच में चेक कर लेंगे, अगर कुछ कमी होगी तो इसको थोड़ी देर हम और पका लेंगे। अभी थोड़ा सा लग रहा है हमें कच्चा या स्टीम नहीं हुआ है सही से, तो हम इसको फिर से रख देते हैं पाँच सात मिनट के लिए। और ये देखिए हो चुका है ये स्टीम, ये हमने निकाल लिया है। अब जितना बड़ा या छोटा आप चाहें स्लाइस कट कर लें इसकी। ये देखिए ऐसे करके मैं ज़्यादा बड़ा भी नहीं काट रही हूँ, ज़्यादा छोटा भी नहीं पीस काट रही हूँ इसका। तो आपको जैसी शेप पसंद हो वैसा आप काट लें। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी स्नैक्स है। आप इसको breakfast में बनाएं चाहे इवनिंग स्नैक्स में, आप इसको ऐसे बनाकर भी रख लें और फिर सुबह बच्चों को आप टिफ़िन में इसको बस आप इसमें एक सेकना है, इसको सेक के और दे दे बच्चों को, तो सुबह ज़्यादा जल्दी रहती है, तो ये उसके लिए बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन है। ये देखिए कितने अच्छे इसके पीसेस बन गए हैं। तो आप इसको चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं हरी चटनी के साथ, टोमेटो केचप जिससे आपको पसंद हो। लेकिन इसमें अगर आप एक थोड़ा सा तड़का लगा देंगे तो इससे इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। तो चलिए देखते हैं क्या करना है। अब हम ले लेंगे एक पैन। आप सिंपल तवे पर भी सेक सकते हैं इसको, ये नॉन स्टिक पैन लिया है मैंने। और इसमें एक डेढ़ चम्मच के करीब हम ऑयल डाल के इसको ग्रीस कर देंगे और इसमें थोड़ा सा डाल देंगे सरसों का दाना। और जब वो चटक जाएगा उसके बाद उसमें हम थोड़े से डाल देंगे सफ़ेद तिल। भले ही गर्मी का मौसम है लेकिन सफ़ेद तिल ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करें, किसी न किसी रूप में, ज़्यादा नहीं थोड़ा खाएं क्योंकि बहुत ही हेल्दी होता है हमारे लिए। तो ऐसे आप इसमें रेसिपी में इसको यूज़ में ला सकते हैं तिल को। तो ऐसे करके हम अपनी स्लाइस रख देंगे जो हमने कट की थी और इनको हम गोल्डन ब्राउन होने तक तैयार कर लेंगे सेक के अच्छे से, दोनों तरफ से सुनहरा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जो मेरे चैनल पर नए हैं, और घंटी का जो बटन आता है उसको भी आप दबा लें, तो जब भी आपको कोई रेसिपी आएगी मेरी नई उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा और सबसे पहले आप उस रेसिपी को देख सकेंगे। तो इसलिए जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और घंटे का बटन ज़रूर से दबा लें। देखिए दूसरी तरफ मैंने थोड़ा सा इस पर घी डाल के और थोड़ा सा तिल डाल दिया है और इसको हम ऐसे टर्न कर लेंगे। तो इसमें घी और तेल दोनों का मैंने फ्लेवर डाल दिया है। तो आप जिसे भी पसंद करते हो घी तेल या बटर, उसी में आप इसको सेक सकते हैं। जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हो आप उसमें इसको बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ गया है। आप इसको हरी चटनी के साथ, इमली की चटनी किसी के साथ भी सर्व करें, चाहे टोमेटो केचप के साथ दे बच्चों को टिफ़िन में, बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में। तो कैसी लगी आपको ये मेरी रेसिपी कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फ्रेंड्स आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से मैं यहाँ तक पहुँची हूँ, आप ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा फ्रेंड्स। तो मिलते हैं ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और देखते रहिए Geeta Ki Rasoi. Thanks for watching.